साहिर को हमने बहुत ज़्यादा मतलब लोगों से घुलते मुलते हुए नहीं देखा है, वो बहुत ज़्यादा रिजर्व रहते हैं। तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि अ, क्या सेट पे भी वो वैसे ही रहते हैं लाइक बिहाइंड जब हाँ जी।
अ, नहीं अ, ब- ऐसा अ, कोई भी नहीं है। अ, वो रिज़र्व रहते हैं ऐसा हमको लगता है और आई थिंक रहना भी चाहिए। हर किसी का ए- अपना एक जोन होता है, एक अपना अ, अ, वो बना के रखते हैं। बट या अगर आप ये कह रहे हैं कि वो चौबीस घंटा बहुत रिजर्व रहता है and he is not talking to anybody, हमारे सेट पे ऐसा कोई भी नहीं है। और Shaheer, he is a such a naughty person, I can't tell you, is a crime in partner. उसको अगर कोई भी ऐसी उल्टी सीधी चीज़ या कुछ भी ऐसा पता चले, इनफैक्ट अगर कोई डायलॉग मैंने गलत बोल दिया हो या उसका कुछ भलता ही मतलब निकल रहा हो, सो ही मेक श्योर कि उसके ऊपर हम सब हंसे। हम इतने लोट-पोट हो जाते हैं कि हम सोफे से नीचे गिर जाते हैं। And he is very funny loving and yes of course at the same time he is a lead of the show and so much of responsibility on his shoulder too. So आपको एक वो सीरियसनेस भी होनी चाहिए और वो हमारे हीरो में है और मैं तो हमेशा से उससे बहुत कुछ सीखती हूँ, ट्रस्ट मी।
ओके, अच्छा साहिर के लिए ये भी कहा जाता है कि वो काफ़ी ज़्यादा टेंट्रम शो करते हैं सेट पे अ, क्योंकि जब कुछ रंग प्यार के आया था तो वहाँ पे भी ऐसी बहुत सारी बातें आ रही थी, नाउ ये वाला।
Uh, It been more than five months that I am shooting with this boy every single day. Recently, till yesterday की मैं कहानी बताती हूँ। He's, he's suffering with fever, 103, 104 और कल रात को हमने हॉस्पिटल में एक सीन किया जिसमें इसको भीग कर आना था। ये लड़का बहुत ही मतलब काँप रहा था बुखार में, बट फिर भी वो पूरी बॉडीली अपने कपड़ों के साथ गीला हो के रात के साढ़े बारह बजे तक तो मैं शूट कर रही थी साथ में, ही वो शूटिंग, और मेरे जाने के बाद भी आई थिंक दो दो ढाई घंटा ये लोग शूट कर रहे थे। So no, there is no tantrums. और रही बात अगर लेट आने की है ऐसा कुछ, तो सी मौसम भी ख़राब है और आप आई डोंट थिंक सो कि कोई भी एक्टर टाइम पे नहीं आके अपने नाम के आगे tantrums या फिर एटीट्यूड या फिर रॉन्ग जेस्चर लिखने की या बताने की या रूबरू होने की कोशिश करेंगे इन सारे वर्ड से, क्योंकि सारे लोग ऐसे ही है, सबको काम करना है, अपने टाइम पे आके काम ख़त्म करो, टाइम पे घर पे जाओ। सो, हाँ, सब some time with some reason, कभी ट्रैफिक हो जाए या कभी आपको जेन्युइनली पर्सनल कोई प्रॉब्लम हो जाए या फिर आप पहुंच नहीं पा रही हो, बहुत सारे रीजंस वजह होती है, उसकी वजह से अगर आप शूट पे लेट आ रहे हो एक दिन या दो दिन, तो उसको आप आई एम सॉरी टैंट्रम नहीं कह सकते।